तो मैं अब भी आपको जो भी नया है वो आपको मैं explain करता जाओंगा जो आपको doubt होगा तो आप उस query कर सकते हैं ठीक है जो हमारा नया basic नया features है इसमें और कोई हमने changes नहीं किये तो जो basic functionality और कुछ नया features है हम आपको वही explain करेंगे पहले जैसे आप login करते थे आपका login credential सेम है URL भी सेम है तो जैसे आप login करेंगे आपको यह नया portal दिखेगा तो इसमें जो नया पोटल में जो features है आप देख सकते हैं कि इसमें आपको पहले top में आ रहा है c status इसमें कुछ status है अगर आप इसमें आप कहीं भी इसको login करके कहीं जाते हैं तो आप जैसे यहां पर busy कर देंगे तो यहां पर notification आ जाएगा right side में team में कि आप busy हैं अभी इसे red mark करके या ऐसा कुछ आई जाएगा then meeting अगर कई meeting में जाते तो आप यहां पर meeting में भी set कर सकते हैं कि आप meeting में हैं या tea break में है या lunch break में में कितने फाइल से तो अगर आप उस फाइल के number पर भी आप क्लिक करेंगे तो आप डाइरेक्टली फाइल पर उस फाइल के को access कर सकते हैं then यहां पर आपको कुछ features है जैसे नोर्स है जैसे आप sticky notes यूज करते हैं system में तो आज यहां पर भी add करके रख सकते then notice board है जो आपका KMS था इसमें एक extra feature है कि आपको यहां पर तीन चीज़े दिखाई दे रहे होगे एक notice board, एक central docs, एक my docs ठीक है इसमें क्या है कि अगर जो my docs है यह आपका जो अपना खुद का documents है अगर आप publish करना चाहते तो आप publish कर सकते हैं अदरोई आपके पास भी रख सकते हैं यहां से ठीक है आप यहां से भी अपना document जो भी important document है आड करके इसको download भी कर सकते है अगर आपने चाहा कि इस folder में कुछ documents है जो बाकी users भी इसको access करके यहां से document ले जाएं तो वो भी हो सकता है then notice board जो notice board है यह public है यहां पर कोई भी publish कर सकते हैं जिनको role assign होगा then right hand side में जो teams आ रही है यह teams क्या है यह है अगर आपके section में जो भी higher authority है वो top में आगे तिर नीचे सारे उनके नीचे जितने भी hierarchy के हिसाब से जो भी आपके offices होंगे वो आ जाएंगे लेकिन यह आपके section के या आपके offices के यह user यहां पर सो होंगे 밖에 other कोई department के कोई भी section के कोई other section के कोई भी आपको visible isn't unattain को आप इनको भी कुछ यहां से mail करना चाucking था है तो ना चाहते हैं तो मेंसेज ना चाहते हैं टसका सविंध करना चाहते तुबटे त्श्य पर आप जैसे यहां पर कोई task कर शेν डिवे तो इनको यांपे ए Ciao पर colleg में गोने मेंने ह। जाएगा ऐसे तो वह देख सकते हैं इसको क्लिक करके कि उनको क्या task मिलावाए या है नीचे आपका Connect Connect में आपका डिरेक्टरी जो आप decided hes cr civ कर चक्तें धियंद 55 यहां पर किसी को कोई कनेक्टली आप मेसेज या इमेल करना चाहते हैं आप इनको यहां पर भी कर सकते हैं ठेके इबेंट्स में आपको जो भी आपके बड़े बगरा डेटबर्ट सुपर अनुशन और आपका जॉइनिंग जब एक साल हो जाता है तो यह सब यहां पर जो पहले था इबेंट तो आपको यहां पर accessible हो जाएगा देन आपकुछ contact और my contact group बना के यहां पर आड़ को सकते हैं तो basically यह हमारा main portal है जिसमें आपका यह सब facility अबलेबल है आप इसको यूज कर सकते हैं देन हमारा जो main feature है आप left hand side में आपका यह हो गया home, e-file, kms, mail, then other services तो यह जो टास्क ब यहां पर भी है कि आप अगर किसी को task assign करना चाहते हैं तो यहां से add करके दे सकते हैं, then to do list notes यह तीन हमारे extra features है आप यहां से इसको use करके देख सकते हैं, then other services में आपको MIS repo tablable हो जाएगा और आपका email delegation, जैसे कोई मान लिजिए आपने कभी email पर आभी login नहीं किये, आप just normally e-office में login किये हैं, ठीक है, then आप directly mail पर जा सकते हैं, अगर यहां पर जो mail है, अगर आप इस mail पर click करेंगे, आपके directly email पर आप login हो जाएगे, इसे, ठीक है, उसके लिए आपको password की, कोई enter करने के जरूद नहीं है, तो यह extra feature हमने यहां पर add किये, then आपका जो main feature है, हमारा e-file, तो जैसे आप यहां पर e-file पर click करेंगे, left hand side में, आप यहां पर e-file में click करके जा सकते हैं, otherwise यह जो e-file notification आ रहा है, वो click को उपर, तो यहां पर भी आप, अगर आपके पास कोई inbox में file या receipt होगा, तो यहां पर भी आप click करके e-file के अंदर जा सकते हैं, जैसे म e-file में click करूँगा, okay, now, अभी देख सकते हैं, कि इसमें जो changes हुआ है, यह हमारा नया portal है, जो e-file 7 का है, इसमें हमने, जो आप main basic जो use करते हैं function, जो है inbox, send and search, इसको हमने थोड़ा सा minimize किया है, जैसे आप shortcut से बोलते हैं, तो यहां पर देख सकते है, receive section है, जिसमें create, inbox, send, search, जो कि आप easily access कर पाएंगे, आपको left hand side में जो एक बड़ा सा जो आपको बहुत लंबा procedure था कि बहुत maximize करना पड़ता था, तो इसमें हमने minimize function लगे है, जिसमें इसको हम hamburger menu कहते हैं, आप इस पे click करेंगे, यह expand भी हो सकती है, आप इसको minimize and maximize भी कर सकते हैं, तो यहां प education migrate, then आपका जो DSE होगा, यहां पर DSE registration होगा, then settings, यहां पर जिससे आप e-file में click करेंगे, आपका यहां पर directly inbox ही open होगा, जिससे आप inbox में जिससे वहां पर भी previous version में, आप inbox जिससे इफाइल में click करता था, वो आपका inbox ही show करता था, तो यहां पर भी same आजे, inbox ही show करेंगा जिससे आप inbox में check करेंगे, तो आपके सारे files जिससे visible हो जाएंगे, then आप यहां पर search कर सकते हैं, कि कौन से inbox में कौन सा file ले, then यहां पर एक filter option है, देख सकते हैं, यहां पर filter option जो यह हमारा नया feature है filter में, अगर आपको जो main important file है, आप यहां पर उसको select करके, बाकी सारे other file क then यहां पर जो file view है, एक file view self है, यहां पर आप देख सकते हैं, कि आपके section या कोई भी hierarchy या किसी का भी file आप, उनके inbox में कौन से file है, आप यहां से select करके देख सकते हैं, जैसे यहां पर भी filter option है, same आज़े यहां पर भी receipt के section में भी, same आज़े ओई filter option है, यह filter option दो जगे यह जोते हैं, जहां inbox होंगे, आपके file के, और यहां पर receipt के, तो आप देख सकते हैं, यहां पर receipt section के, create, inbox, send, search है, यह file का section है, create, inbox, send, search, then issue, जो dispatch होने के बार जो issue होंगे, उसका जो function है, send, return, search, यहां पर भी available है, then यह सारे चीज़े, बाकि जो other रह गए, जैसे आपका park file हो गय जो गया, close हो गया, या कोई create new, या other जैसे आप folder बना के रखते थे, तो बाकि सारे function यहां पर आपको सारे available हो जाते हैं, जैसे same features थे, same ही है, इसमें कोई changes नहीं है, जैसे कोई file में आपके inbox में को खाल लाती है, तो अगर आप यहां पर stand by में, आप उनके नाम के उपर उनका name, उनका marking ambition, उनका section और email id और उनका designation, उनका post और उनका कौन सा department है, आप यहां पर देख सकते हैं, जैसे आपको कोई file भेजते हैं, तो आपको यहां पर send by उनका नाम आ जाएगा, उनके नाम के उपर अगर आप click करेंगे, तो उनके सारी details आपको फेच हो जाएगी, यहां पर उनका नाम, marking ambition, section, email id, designation, post department, आप जैसे यहां पर कोई letter या कोई भी create diary करना चाहते हैं, तो यहां पर रिसिप्ट, create browse जो physical है, आप यहां पर click कर सकते हैं, create पर, otherwise आप यहां पर रिसिप्ट में जाएंगे, यहां पर भी आप browse अंडरेज कर सकते हैं, अगर आप रि रिसिप्ट के inbox में जा सकते हैं, कौन सा रिसिप्ट आएं, तो जो भी आपका एक notification आता है, यहां पर, आपको यह कोई भी letter रिसिप्ट करते हैं, या कोई भी file आती है, तो आपको यहां पर notification आ जाएगा, यहां पर create में जाएंगे, तो अगर रिसिप्ट कोई create करते हैं, त सब्सक्राइब एक पर यहां पर नेम सुर्च करेंगे ये सेल फे आप खूल बना रहे यहां कोई सेक्षें का है या कोई टीपाट्मेंट से आयवाइए या कोई बाहर इंस्टा इसे आप आसकी तो अगर आपका यह कि कोई बाहर काघ़ इंसे तो उनका नाम से लिड करेंगे तो जैसे मैंने यहां पर contact details आड़ कर दिया और art to artist book में यहां पर section कर दिया तो next time जब भी यह minister of election commission इंडिया पर कोई भी इस नाम से आती है तो उनकी जो यह details है पूरे section में कोई भी diary करेगा तो automatically जैसे वो एक letter डाल देंगे आर या minister of election commission select करेंगे तो उनको सारे नाम यहां पर सो हो जाएंगे जो जो है तो उसी हिसाब से उनको फिर से detail डाले नहीं पड़ेगी और automatically फेज हो जाएगी अगर यहां पर self करते हैं तो वो अपने आप खुद को जब बनाएंगे वो अपने आपके लिए होगा लेकिन जब section करेंगे section में कोई भी बनाएगा डायरी करेंगा इस contact details में तो वो जिस सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यहां पर आपका जो अ था क्रिएट क्रिएंड आंड सेन तो यहां पर नामचेंज हो गया है generate, generate and send ठीक है ये दो option same आजे वो ही है जैसे आप create करते थे यहाँ पे भी same option है जैसे generate करेंगे वो आपके पास ही रहेगा जैसे create and send करते हैं आगे भेजने के लिए तो same आजे generate and send करेंगे तो आगे आपको two का option आएगा भेजने के लिए लेकिन यहाँ पे एक और option आड़ वो है जो है generate and copy यह क्या है अगर मान लिजे मैंने एक later बना दिया है यहाँ पे जैसे यहाँ पे आपने मेरा document में अपलोड कर दिया तो यहाँ पे मैंने generate and copy करूँगा यहाँ पे देखिए एक जिससे आप कोई भी टास कम्प्लीट करते हैं तो इसमें आपका एक success का message आएगा आप कोई भी task कम्प्लीट करेंगे अभी आपको हमेशा एक notification आएगा अगर आप कोई इसको कोई भी आप data फिल नहीं करते है तो वहाँ पे भी आपका एक notification आएगा कि आप प्लीज फिल देटा अगर आप create करने के बाद भी जैसे आप किसी को कोई लेटर सेंड करते हैं तो यहाँ पे भी आएगा एक notification successfully send हर completion work में अभी आपको एक notification आ जाएगा अगर मान लेजिए जो आपके PS, PPS जो higher officer हैं तो उनके पास जो आपके staff हैं वो उनके वहाँ पे बहुत सारे लेटर आते हैं एक जगे से तो वहाँ पे क्या करते हैं वो बार-बार यह diary और उसकी subject और add करते जाते हैं और document चेंज करते हैं लेकिन इसमें क्या है अगर आपने एक generate copy कर दिया एक letter generate हो गया और यहाँ पे उसकी details सारी सेम है एक जगे से आयो है बहुत सारे है जैसे ministry of home affairs हो गया या आपके PMों से बहुत सारे letter आयो है ठीक है एक जगे से लेकिन खाली उसकी subject चेंज है और उसकी जो left hand check बला जो आपका letter है वो चेंज है तो आप क्या करेंगे एक generate and copy करेंगे तो और क क्या होगा कि वो details सेम रहेगा लेकिन दो अलग-अलग document आपके एक साथ बन गए कि मैं इसको generate करता हूं कि दिखें यहां पर आगया सब्सक्राइब सक्सेसपुली ज्वन्रेट ठीक है यहां पर जो ऊपर के features है वो features सारे सेम है जो previously जितने भी features थे same magic वह features है इसमें कोई changes नहीं किये जिसे आप यहां से PooTee ने फाइल करते हैं कोई edit करतें कोई हमने changes नहीं किया है लेकिन जैसे आप send करेंगे कोई letter आगे भेजते हैं तो यहाँ पर two पे आपका उनका नाम आएगा CC में आपका भी उनको जैसे mark करते थे CC में कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर एक option है email and SMS का notification अगर आपका यह enable है तो आपका email पर एक notification आएगा जिनको आप two पर भेज रहे हैं उनको एक notification चला जाएगा कि आपने यह letter receipt किया है ठीक है इसमें भी आपका अगर e-sign and dse sign लगगा है सकते हैं तो यहाँ पर भी इस letter में भी आप e-sign and dse sign कर सकते हैं और normal send भी कर सकते हैं यहाँ पर एक intimation two का option है अगर यह letter कहीं movement होके आएवा है तो वहाँ पर तीन चार ओप्शन है ठीक है यहाँ पर भी उनको email and sms alert दे सकते हैं कि मैं दिखाते हूं अगर मेरे पास नहीं आभी कि मैं तो मैं भेज देता हूं अगर में अगर में नोटिफिकेशन दे दूँगा देन यहाँ पर सेंड कर लूँ यह देखिए सबसेस्पुली सेंड तो आप यह सेंड में जाके आप देख सकते हैं कि आप किनको मार किया हैं और अगर आपका सर्ज का उप्सण अगर आपका सर्च करना चाहते हैं कि लेटर काँ पर हैं तो आप यहां पर उसकी नंबर ट्रा करदेंगे जो जैसे आप यहां पर जाएंगे यहां पर सब्जेक्ट पहले क्या होता था अगर कोई लेटर क्लोज भी होता था आप सर्च नहीं कर पाता थे लेकिन यहां पर अगर क्लोज भी होगा यहां पर इंक्लूड करेंगे तो वो लेटर close होगा तो close भी होगा तो भी आप इसको search कर लेगे देखिए currently with this person so इसके regarding कोई कोई है इसमें और कोई changes नहीं है जैसे आप यहाँ पर create करते हैं electronic कोई letter तो यहाँ पर आपका एक changes है जो ministry and department then add to address book ठीक है then generate and copy यह और इसका name जो change होए generate generate and send यह चार option extra हमारा जो अभी received के time में जब create करते हैं तब change हुआ है बाकि इसमें कोई functionality change है जैसे आप send करते थे जैसे diary upload करते थे जैसे details भरते सेम आज होई है तो next में move कर रहा हूं file में तो file में जो changes है वो क्या क्या changes है तो जैसे basically हो गया यह मेरा receive का inbox हो गया आप यहां पर देख सकते तो basically अगर आप file पर जाना चाहते तो आप यहां पर easily file inbox में जा सकते उपर otherwise आप यहां पर भी file पर क्लिक करके यहां से भी inbox में जा सकते हैं तो जैसे आप file create करेंगे कोई नया file create करेंगे तो यहां पर file create option है otherwise आपका यहां पर बी फाइल क्रियेट नियू तो आप बेसिकली जो इजी है तो आप यहां से अक्सेस कर सकते हैं file create करेंगे जैसे file create करेंगे पहले यह आपका आप सिलेट करते हैं लेकिन यह by default आपका ही रहेगा इसमें कोई आपको sequence भी चेंज नहीं करना पड़ेगा आपको by default ही रहेगा खल यह आपको फाइल नंबर सिलेट करना है कि कौन सा फाइल है कि सम्जेट उसका जैसे आप सिलेट करते थे यह या उसका प्राइमेरी एड़ ए थर्टीन फॉर्टीन करके जैसे आप फाइल बनाते हैं तो सेम आजे वैसे ही फाइल बनाएंगे देन उसका सब्जेट आड़ कर देंगे इसे continue वर्किंग करेंगे यह आपको जै चैंजेस नहीं होंगे फाइल नंबर सेम आज आप प्रोसीड करेंगे यह फाइल नंबर सक्सेस्पुली क्रियेटेड देन आपका जैसे जो लेप्ट हैंड साइट बला ग्रीन नोट अंड यलो नोट था सेम आज देख पाएंगे कि वैसे ही आजे आड ग्रीन नोट आड इसका आइकन थोड़ा सामने लाज कर दिये तो कि आपको एजी ली एकसेस हो पाएंड राइट एंड साइट पर देख सकते हैं इसमें हमने चेंजेस किये यहां पर क्या होता था ऊपर आपका आता था लिस्ट अप जो आल रिसेंट ठीक है और तो यह सब हमने यहां पर नह देंगे तब देख सकते हैं यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आता था यहां पर अभी हमने उसका लेबल का नेम चेंज कर दिया है कि वह है आइड रिसीब कि जिसे आप आड रिसीब करेंगे यहां पर आपको सारे लेटर्स जो है विजिबूल हो जाएंगे लेकिन इसमें पहले क्या होता था आप आप अटे टाइम एक लेटर आटच कर सकते थे एक फाल में लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मुझे नहीं मेरे पास दो तीन लेटर आपको सीखेंट यहां पर आड कर सकते हैं और इसका सीक्वेंस भी चेंज कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि जो राइट हैं अगर आप जो गलत अगर आटेज़ कर दिये तो वो कैसे 아टेज करेंगे वह भी अगर एक बार there so आपका दिटाज नहीं होगा तो सेम और यहां पे फायल एक बार इक बार जैए तो वह प्र सबक्सक्राइब यहां पर प्लीक करेंगे इसकी डिटेल में अगर कहीं से भी मुंउमेंट उसकी सारी दिखा देगा अगर कहां से कहां से हुआ और किसने बनाए हुआ पांप कर सकते जैसे पहले भी नोटिंग करते थे लिकिन इसमें जोанием चेंज्जस है वह नीचे कि यहां पर only pdf attachment होता था लेकिन इसमें अभी आप कोई भी डॉकुमेंट या एक्सेल एक्सेल डॉक फाइल कुछ भी यहां पर आड़ कर सकते हैं जो फॉर्माट यहां पर अबलेवल है यह प्रिबियस वर्जिन में नहीं था यह भी इस वर्जिन में हमने आड़ कि यहां प पहले क्या आता जो आप ओटो से होता था आपको यहां पर थोड़ा सा है पर लिंग होके सो होता था उपर लेकिन यहां पर आपको पूड़ा प्रॉपर विजिबल हो जाएगा कि यह लास सेगॉन इसमें जो रेफरेंशिंग है जो हमारा नोट टू नोट रेफरेंशिंग है उसमें भी हमने कुछ चेंजिस किये हैं जैसे मैंने यहां पर यह मेरा पूराना फाइल है ठीक है अब मैं इसमें आड़ ग्रीन नोट किया और इसमें राइट-hand साइड में मेरे सारे लेटर रीफरेंशिंग यहां साइन और यहां पर पथ से पढले बीगते हैं कुन सा पेजर करना चाहते हैं आप कौन सा पेज रिफर करना चाहते हैं अब यहां पे पहले क्या होता था कि आपको जो क्या रिफरेंस करते थे आपको कर प्रिभी पर जाना पड़ता था या आप सेंट में जाके देखनी से अब यहां पर जिसे डारेट्ली एज रिक हो आप इस पर क्लिक करेंगे आपका वो पेज ओपन हो जाएगा यहां पर मैंने कर दिया प्रिबियस नोट अब देखिए यह जो प्रिबियस नोट में नोट नमबर टू पर भी मेरा रिफेरेंसिंग है मैंने यहां पर नोट नमबर टू कर दिया और इसको भी हाइलाइट कर दिया जैसे हाइलेट किया यहां पर रिफेरेंसिंग हो गया रिफेरेंसिंग का जैसे नोट नमबर टू चिलेट करेंगे यहां पर एक एक एक्स्ट्रा ओप्शन होए जो पाराग्राफ पाराग्राफ म यहां पर देखे यहां पर नमब़र नौट नमबर 3 के अब अब अगर मैंने यहां पर पर फीर वान के लोग कर दिये अब यहां पर देखे यह जो नौड नमबर 2 एप मैं इस पर क्लिक करूंगा यह देखिए यह से हाइलेट हो जाता है अगर इसके अंदर आपका कोई रेफरेंस भी होगा तो यह देखिए यहां पर भी हाइपर लिंक होगा आप इस पर भी क्लिक करेंगे वो भी आपको डॉकुमेंट उपन हो जाएगा यह नहीं था पहले लेकिन यह हमारा इसमें नया आड़ अगर आपको ही रेफरेंस करते हैं तो अगर आपको यहां से बहुत सारे पेजास है ठीक है आप चाहते ही मुझे mode no.6 को रिफर करना है तो यहां पर है राइलाइट करेंगे note no.6 यहां पर मैंने लिख दिया note no.6 ठीक है यहां पर मैंने mouse cursor highlight किया और यहां पर इस जो no.6 है राइट राइड साइड पर उस पर है राइट लिक करोगा और रफार इस कर देगा कि देखें सक्सेस्पूली रेफेरेस्ट यहां पे हमारा नया फीचर आड़व है जो है फिल्टर ऑप्षन जो मैंने इन बॉक्स में फिल्टर है और यहां नोटिंग में फिल्टर है अगर मान लीजिए यहां पर आपका सौ से उपर नोटिंग है आप चाहते हैं कि जो हाइर जहां से मूब होके आता हुए जिन्होंने नोटिंग की होंगे उनका नाम आ जाता है तो जैसे यहां पर आप क्लिक करेंगे तो बस उनी का ही नोटिंग दिखेगा बाकी सारी वीडियों में आप उसको रेफर भी कर सकते हैं यहां पर इस एम आजे इस सेम फिल्टर तो आप यहां पर फिल्कर लगा के देख सकते हैं या तो आप आपका रेफरेंशिंग ऐसे भी कर सकते हैं देखिए माली जी आपने यह पेज ओपन किया है ठीक है यह जो कोर्सपोनेंट्स का इडिस हाड़ है पेजे आपका उपन है आप चाहते हुए यह वाला पेज करते हैं तो आप डाली आप क्लिक करेंगे वुलनिक से त्wen आप यहां भी रिफर उज़ कर सकते हैं यहां पर यहां पर जैसे आप परिएट नियुव करेंगे यहां पर देखिए ड्राप पहले भी अप्लोड करते हैं कोई डॉक्मेंट तो आप यहां कोई टाइप करना चाहते हैं आप जैसे टाइप करेंगे यह ऑटोमाटिकली आपका आप रह जाएगा यह ड्राप अब ऑटो सेव हो गया अभी के लिए ठीके अगर आप चाहते कि मुझे अभी ग्रीन नोड में जाना है तो आप यहां पर यह जो प्स न है देखिए ब्यार्क बटन की कोई खिरोत नहीं ह अब जैसे फाइल के नेम के उपर क्लिक करेंगे तो आपका कोई जो भी ग्रीन नोट होगा अपका कुछ भी डिलेट नहीं होगा अगर फिर से आप क्रिएट नियू करेंगे अगर आपका कोई स्वीच आप बजाती है लिए आपको बोलता है मुझे बाद में बनाना है तो बनाना को उसे ही अबेलिबल होगा तो जैसे आप यहां पर ड्राप में हमने एक एक्ट्र फीचर आपके जो है मल्तिसाइन यह क्या है अगर आपका पहले हमारा क्या ऑप्शन था जैसे कोई ड्राप डिस्पैच घुपाच पहले ड्राप आप अप्रूब होता था देन डा तो इसमें हमने क्या क्या है कि यहां पे एक इनेवल मल्टि साइंड करका ओप्सन है। यह क्या है। वांस आपका एक बार ड्राप्ट अप्रूब होती है। यहां पे मैंने सेप कर दिया। तो यहां पे इनेवल मल्टि साइंड मतलब अगर आप चाहते हैं कि इस ड्राप में अप्रूब होने के बाद कोई यहां पे अगर आप टीक करेंगे तो इसमें कोई भी त्री यूजर मैक्सिमम सिगनेचर कर सकते हैं। वह इसलिए होता है कि इसमें अप्रूब होने के बाद कोई माक्सिमम फ्री यूजर सिगनेचर कर सकते हैं। अगर आप इस पर एनेवल नहीं किये तो यहां पे जैसे कोई ड्राप्ट अप्रूब होगा। कोई भी यहां पे ड्राप्ट अप्रूब करेंगे। अगर यहां पे इनेबल नहीं होगा यहां पे कोई भी टीक साइन लेकिन यहां कोईrik कर सकता है यहां पर इंक साइन का की औपषण है अगर आप चाहते हैं कि मैंनोइली व करेंगे तो इसको यह डाउंलोड करेंगे टेक डाउलोड करने के बार वह सिग्नेचर करेंगे manual फिर उसको स्कान करके यहां पर अप्लोड कर देंगे जैसे इंक साइन में क्लिक करेंगे वो अपलोड करेंने के लिए पूछेगा आपको तो जो सिगनेचर वाला है आप यहां पर आड़ कर देंगे तो जैसे आड़ करेंगे यह confirm and discard का option आता है अगर आप confirm करेंगे तो जो सिगनेचर वाला है वो replace कर देगा यहां आपका signature copy होगा यह आपका approval copy होगा तो जो signature copy होगा वो आपका replace कर देगा approval copy के सब देन आपका option आजाएगा initiate dispatch तो initiate dispatch में आप आगे किसी को भी dispatch कर सकते हैं इसमें जो एक option है जो हमारा नया आड़ हुआ है जैसे कोई drop बनता है ठीक है अगर माली जीए कोई भी version बनती है तो यहां पर आप जैसे कोई भी version edit करेंगे आपके पास जैसे भी पहले भी आप version edit करते थे तो यह आपका हो गया पहला यह draft हो गया उसका यहां पर check कर सकते कौन सा version है तो यह दूसरा draft हो गया अगर किसने edit कि है उसका भी version show हो जाएगा लेकिन इसमें अगर आप चाहते हैं कि मैंने कोई drop ग जाता है तो आपके नाम पर आएगा किसने बनाया है ठीक है तो यहां पर आपका एक delete option यहां पर पहले क्या होता था यह जो main draft है आप delete कर देते तो यहां पर बहुत सारे user complaint करते हैं हाई drop sir कि यह किसने delete किया जैसे आप कोई भी delete करते हैं तो भी वह record maintain रहता है अभी कि किसन वर्जन पर भी option आगया है कि delete कर अगर आप खुद वर्जन बनाते हैं ठीक है तो आप खुद यहां पर delete कर सकते हैं जैसे आप यहां पर initial dispatch करेंगे ठीक है आपने इनिशेट dispatch पर क्लिक कर दिया तो यहां पर add recipient करके option है आप यह क्यूं है अगर आप जहां बाहर reply भीजना चाहते हैं किसी भी department को तो आप यहां पर reply कर सकते हैं उनका इसकोब भी आप भेज सकते हैं मैंने यहां पर add कर दिया अब इनका email ID करकर करेंगे अगर आपके department हैं भी भीजना चाहते हैं यहां यहां कर सकते हैं या उनके यहां पर भी email details डाल सकते हैं अदर्वाइज आप यहां पर भी कर सकते हैं अगर आप अपने department को कोई copy बेज़ना चाहते हैं तो यहां पर आप नया भी आड़ कर सकते हैं तो जैसे यहां पर मैं इमेल पर क्लिक करूंगा उनका subject देजिएगा email body जैसे देदेंगे तो जैसे यहां पर जैसे आपका यहां पर एक record mention हो जाएगा और आपने जो see Ш actor अगर आप किसी को भी अपने डिपार्टमेंट के अंदर कौपी भेजते हैं उनको यहां पर इंट्राइए उफिस में जाएंगे वह इस टैट का उनको वह डिस्पैस लेटर जो आपने भेजाओगा जो कौपी उनको मिल जाएगा और यहां पर उनको वह पढ़ भी सकते हैं अगर वह चाहेंगे उसको डायरी करनी तो डायरी भी कर सकते हैं इसको यह सब्सक्राइब में दोतरे के प्रॉब्लम पहले भी आते थे उसका क्या उपाई है जैसे कि जो हमार्ण नोट होता है ड्राप नोट कर सकते हैं जब तक मैंने नोट समिट नहीं किया है और मुझे उसी से मैटर पर ड्रापिंग करनी है डाप बना आऊ है होता कि मैं घुद्राप अपना नोट मैंने बना यह तो नोट हम नहीं देख सकते थे रॉप करते के साथ साथ इस पॉस्बिल टू सी नौ सब्सक्राइब कर सकते हैं तो देख सकता हूं मैं आपकी सिस्टम में अभी नहीं हो पाएगा ना अभी आप पुराना नोटिंग देख सकते हैं तो नहीं होता है ना सब्सक्राइब करना होता है अपना नोट साइड में दिखता रहे तो हम उसके सब्सक्राइब अपना बना सकते हैं अभी भी नहीं है आपके साइड में ने शर आक्टोली यह जो है यह जो पहला वर्जन इसमें हमने क्या क्या है जिसे आपको इड्राप बनाते हैं ठीके अभी आप जब बनाएंगे जब करेंगे आप प्रिवियर्ज का देख सकते हैं ठीके यहां पर जैसे एक आइकन है आप इस पे क्लिक करेंगे आप इस पे आपका जो डॉकुमेंट है जो प्रीबियस नोट है ठीके यहां तक आप देख पाएंगे लेकिन अभी जो लैटेस भर्जन आ रहा है उसमें हमने जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है कुछ महिने में अभी वह टेस्टिंग मोड में उसमें आप आड़क कि आप यहँए जिसे आप यहांपे ड्राफ्टिंग करेंगे तो यहांपे भी आप जो रिसेंट जो टाइप करें वो भी आपको एबिलिबल हो जाएगा वन अदर तिंग आपने अभी भी मदब इसमें ड्राप्टिंग में जाता है मुझे समझ में आ रहा है कि स्केल्स नहीं दिये हैं यह बहुत प्रॉब्लम होती है चुंकि ड्राप्टिंग यह आप ड्राप्ट बना रहे हो ना कहीं आपको इसमें इतना जितना हो पाएगा उतना ही अबलेबल कराते हैं बाकी और एक दो नए फंशनलिटी है जो है अप जिससे कोई पार करते थे फाइल अगर आपक़ आपके पास इन्वक्स में फाइल है नया आप उपस्वाStar deja out के देन अगर आपका जो औननेसरी फाइल अप क्रिएट कर देते वो क्लोज कर पाएगए पहले option था कि आप close नहीं कर पाते थे लेकिन अभी जो unnecessary आप फाइल जो आपका गल्सी से create हो जाता है तो आप उसको close कर पाएंगे उसके लिए कोई आपका approval की जरुत नहीं है आप उसको close कर पाएंगे हाँ लेकिन इसमें एक और जो हमने करेक्ट आपको डिशाडबंड़ मिलेगा वह है कि सेल्प मुव्मेंट फाइल अभी आप भी आप लेवल नहीं है सेल्प मुव्मेंट फाइल अभी इसमें close है वह हमने बंद कर दिये ना आप सेल्प किसी को मार्क कर सकते हैं अपने आपक लेकिन बेटर होगा आप फिजिकल फाइल खोलने की जड़ोत है नहीं है सर को जब फैनली एडमिट हो जाता है तो वह हम फिसकल में चलाना पड़ता है तो यह एक है प्रॉल्म तो जैसे पहले हम कर सकते फिसकल फाइल होगा लेकिन बेटर होगा कि आप फाइल में करिये फिजिकल फाइल होगा तो कुछ फाइदा नहीं है तो लोटम नहीं करने का एक बार दिखा देंगा जर कहां से होगा रही है वही ओप्शन है अब देख सकते हैं ओके ठीक है थेंक इसमें आप हिंदी जो कंटेंट अगर मतलब करते थे या भी आपको हिंदी कोई भी फॉंट आप आड़ कर सकते हैं जो भी आपका यूज करते हैं कृती अपहशन है तो इसमें आप हिंदी कंटेंट ऑ जो नोटिक कर सकते और उसका आपका जो रिपोर्ट है अगर आप कितने भी रिपोर्ट निकाल हरते आपे हिंदी में कितने काम के तो इब ए में रिपोर्ट में आपका chains कि आप हिंदी में जो काम किये हैं आपका रिपोर्ट जनरेट हो सकता है मुझे एक डाउट था यहां पर हाँ इसमें ना ड्राफ्ट जब हम क्रियेट करते हैं तो ड्राफ्ट के जो वर्जन्स दिखते हैं मेरे चारफ्ट सब्सक्राइबर हम नचारफ्ट बरत फाइल करने के बाद तो क्या मेरे चैंज्जन्स दिखा रिफ्लेक्ट हो जाते हैं वा मैं प्रिबियस वर्ज में था अभी लेट्टेश बर्जन रिप्षड में फ्लोज कर दिया यह मैं वही देख सकते हो जो मैंने पुट-ब किया बस आपने प्रीबियुस आपने जो पुट-बोगा वही आप देख सकते हैं कि थैंक यू पी यहां पर आगए जाएगा यह आपको जानने की अविव फाइल कहां पर है यह automatically अब देख सकते हैं यह पहले नहीं था अभी आपने फाइल भेज़ दिया किसी को आपने सोच रहा है कि इनके पास फाइल पड़ा है नहीं यहां जैसे आगे फाइल होता जाएगा यह अपडेट होता जाएगा अभी फिलल इतने चैंजे से अगर आपको इसका मैनुएल देखनी है तो आप यहां पर हेल्प में यूजर मनुएल अबले यहां पर तो इसका यूजर मनुएल डाउनलोड करके आप इसके साथ स्क्रीन शॉट भी आठाज है आप इसका फीचर्स भी रीड कर सकते हैं जो किया है यह सबसे लास्ट में रिफेरेंसे से अब्समें इसका रहा है तो अब इसको में बात करके तो यह कब तक रिजॉल हो जाएगा अभी हो जाएगा अब हो जाएगा मैं यह चुकी बाइग्रेशन हुआ है आप सो बाकेंट टीम अभी इस्टील वार्किंग अंड देवल रिजॉल सुन वो सारे रेक और स प्रोपर आजाएगे